Hello friends, most welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको अपने वीडियो में Boat Neck Kurti की स्टिचिंग बताने वाली हूँ, जिसकी कटिंग हमने अपने पिछले वीडियो में की थी। वो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो ये हमने बॉट नेक कटिंग किया है, साथ में एक राउंड भी बनाया है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पाइपिंग लगाएंगे। तो मैंने सलवार का कपड़ा लिया है इसमें और एक इंच ओरेब ली है। पूरा गला हम पाइपिंग से बनाने वाले हैं। तो इस ओरे पट्टी को खींचते हुए आपको इस गोले पर लगाना है ताकि ये जो गोला है वो अच्छे से गोलाई में हो। थोड़ा सा आप नाखून से प्रेस कर सकते हैं आप, क्योंकि गला ये जो गोला हमने काटा है पत्ती का आकार का वो काफ़ी छोटा सा है। तो आप पाइपिंग को पहले इस तरह से फोल्ड करके भी लगा सकते हैं, यानी कि ओरे पट्टी को पहले आधा इंच अंदर के साइड में फोल्ड कर दें तो आसानी के साथ में पाइपिंग लग जाएगी। तो ये देखिए, ये राउंड बन जाएगा हमारा। अब उसके बाद में हम पहले शोल्डर जोड़ लेंगे ताकि पीछे और आगे का गला एक साथ बने। अब उसके बाद में हमें लगानी है पाइपिंग गले पर। तो उसके साथ में मैं छोटी छोटी सी जो है वो डोरी भी बनाने वाली हूँ। तो जितनी डोरी हमें बनानी है उतनी पाइपिंग को आगे रख लें। और उसके बाद इस पाइपिंग को खींचते हुए हमें गले पर लगाना है। दूसरी साइड भी सेम रखेंगे हम।
दूसरी साइड भी हमने इसी तरह से पाइपिंग को आगे रख लिया है और ये हम कट कर लेंगे बराबर करके। तो यहाँ पर हमें इसके साथ में अटैच डोरी बनानी है। तो ये देखिए इस तरह से रखना है आपको और जितनी डोरी बनानी है, जितनी चौड़ाई में बनानी है, उस हिसाब से हमें इस पर सिलाई लगानी है। जहाँ हमारी पाइपिंग लगी है, जहाँ तक अटैच है, वहाँ तक हमें ये सिलाई लगानी है, यानी कि डोरी जितनी बनानी है उतनी तक। अब किसी तार की मदद से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। दूसरी साइड भी इसी तरह से हमें डोरी निकालनी है, यानी कि दोनों तरफ डोरियाँ निकल चुकी है। अब बाकी वाले में हम पाइपिंग लगा लेंगे। ये जो कोना है उसको पाइपिंग के अंदर डाल दें और जो तरीका आपको सही लगे उससे आप ये पाइपिंग लगा लें। जैसे मैं इस तरह से लगाती हूँ दो सिलाई में, यानी कि पहली सिलाई कच्ची सिलाई जिसे मैं बाद में निकालूंगी, मशीन को मोटा करके लगा रही हूँ ये वाली सिलाई। तो ये इस तरह से नीचे में देखते हुए पाइपिंग कितना मोटा है या कितना बारीक लगाना है हमें, वो नीचे देखते हुए सिलाई लगानी है। अब सीधी तरफ से हमें इस पर बिल्कुल पाइपिंग के पास पास में सिलाई लगानी है।
ये बांधने के लिए हमारी डोरी हो जाएगी। नीचे हम फुंदे लगा लेंगे बाद में। अब हमें अपनी स्लीव जोड़नी है। स्लीव को मैंने नीचे से उलट लिया, एक इंच हमने रखा था मार्जिन, और इस स्लीव को डेढ़ इंच का मार्जिन है हमारा रखा हुआ। तो अगर आप थोड़ा सा छोड़ लेते हैं तो जब हम पहनते हैं तो खिंचाव नहीं आएगा। तो दोनों तरफ स्लीव जोड़ने के बाद में हमने कटिंग करते वक्त जितना मार्जिन रखा था वो आप देख सकते हैं, डेढ़ इंच, और उसके अनुसार हम उसको फिटिंग करेंगे। आप चाहें तो एक बार पूरा नाप कर भी देख सकते हैं। कटिंग में आपने कम ज़्यादा कर लिया हो तो मार्जिन उस अकॉर्डिंग रख सकते हैं। साइड कट की तरफ सिर्फ एक इंच, यानी ये इस तरह से तिरछी हमारी फिटिंग आएगी। आगे स्लीव की गोलाई है तेरह इंच, यानी कि साढ़े छः इंच, और उसके बाद साइड में हम एक दो सिलाई और लगा लेंगे। साइड में उलटने के लिए आप दो सिलाई लगा सकते हैं इस तरह से। पहली सिलाई बिल्कुल कॉर्नर पर, और अब इसको हम दूसरी सिलाई के साथ में फोल्ड करेंगे।
नीचे के लिए हमने दो इंच रखा है मार्जिन। तो ये हमारी कुर्ती उलट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो ज़रूर लाइक और शेयर कर दें। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.